Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले EPISIOTOMY या फिर PERINEOTOMY के बारे में। EPISIOTOMY एक बहुत ही कॉमन प्रोसीजर्स है जो कि ऑब्स्टेट्रिक ऑपरेशन में परफॉर्म की जाती है। तो आज हम बात करेंगे EPISIOTOMY की डेफिनेशंस क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, कब कब EPISIOTOMY इंडिकेट होती है, टाइमिंग क्या है, कौन सी स्टेज ऑफ लेबर में हम EPISIOTOMY परफॉर्म करते हैं, कितने टाइप्स की EPISIOTOMY होती है और EPISIOTOMY करने के बाद क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं डेफिनेशंस की। तो surgical plan incision on the perineum and the posterior vaginal wall during the second stage of labour. मतलब एक, एक प्लान किया हुआ इंसिजन लगाते हैं हम पेरिनियम पे, पोस्टीरियर वेजाइनल वॉल कब लगाते हैं? Mainly second stage of labour में। क्यों लगाते हैं, क्या क्या एडवांटेजेस है? क्लियर एंड कंट्रोल इंसिजन है, easy to repair, reduce the duration of second stage of labor and reduce the trauma to the pelvic floor muscle. ये, ये सारे एडवांटेजेस है, ठीक है। इजी टू रिपेयर होगा, फटाक से रिपेयर होगा, बाहर का इंसिजन है जल्दी से हो जाएगा। जो अपनी सेकेंड स्टेज की लेबर की जो प्रोसेस जो लंबी होती है वो भी रिड्यूस हो जाती है। और जो पेल्विक फ्लोर की मसल का ट्रोमा अगर अपन को ऐसा एंटिसिपेट हो रहा है कि बिग बेबी है या फिर किसी भी कारण से, तो वो इससे EPISIOTOMY परफॉर्म करने से रिड्यूस कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं EPISIOTOMY के। To enlarge the vaginal introitus, ठीक है। अगर अपन को जल्दी से सेफ और इजी डिलीवरी करना है, वेजाइनल इंट्रोट्यूस को बढ़ाना है, तो हम EPISIOTOMY परफॉर्म कर सकते हैं। ओवर स्ट्रेचिंग और रैप्चर ऑफ पेरिनियल मसल और फेशिया इंडिकेट हो रहा है, मतलब एंटिसिपेट हो रहा है अपन को पहले से, तो ये मिनिमाइज कर देंगे अपन। To reduce the strain strain to the fetal head, fetus का जो हेड है, ठीक है, एपिसियो-, EPISIOTOMY परफॉर्म करने से उसका जो स्ट्रेस और स्ट्रेन है वो भी इससे रिड्यूस हो जाता है। अब मेन इंडिकेशंस क्या है, तो ये मैं sel-, selective cases rather than a routine, कुछ कुछ सिलेक्टेड केसेस में ही करते हैं, सभी में परफॉर्म नहीं करते हैं। जिनकी रिजिड पेरिनियम हो गई है उनके लिए करते हैं, पेरिनियल टीयर एंटिसिपेशन हो गया उसमें करेंगे, और कुछ ऑपरेटिव डिलीवरीज जैसे फोर्सेप्स और विंडोज़ लगा के अपन डिलीवरीज करते हैं उनमें इंडिकेटेड होती है EPISIOTOMY। टाइमिंग क्या होते हैं, जब बल्जिंग होती है, बल्ज थिनिंग होती है पेरिनियम की during the contraction just period to the crowning, मतलब जैसे डायग्राम में दिख रहा है, जैसे बेबी का हेड आने वाला है उसको अपन बोलते हैं क्राउनिंग, ठीक है। तब पेरिनियम ऐसे थीन हो जाती है, बल्ज होती है, तब हम EPISIOTOMY का टाइम मानते हैं कि हाँ इस टाइम पे EPISIOTOMY सबसे सेफ होती है। और पेरिनियल टीयर और जो भी कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है वो अपन इसको करके रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कॉमन इंडिकेशंस है। इसके बाद बिग बेबी है, ब्रीच प्रेजेंटेशंस है, फेस टू प्यूबिस डिलीवरी है, इन सब केसेस में EPISIOTOMY परफॉर्म करते हैं। अब बात करते हैं टाइप्स क्या होती है EPISIOTOMY की। तो EPISIOTOMY एक मीडियन होती है, एक तो मतलब बीच में इंसिजन लगाएंगे या फिर मीडियोलेटरल कर सकते हैं, एक जे से भी इंसिजन्स लगाते हैं और एक होता है लेटरल इंसिजन, जैसे कि डायग्राम में तुम्हें शो हो रहा है, ठीक है। तो चार टाइप के इंसिजन्स लगाते हैं, मीडियन, मीडियोलेटरल, जे शेप और लेटरल। कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं EPISIOTOMY के? ये तो इंसिजन तुमने ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया या फिर उसमें बाद में हीलिंग के टाइम पे इन्फेक्शन हो सकता है EPISIOTOMY स्कार्स में। तो ये पूरा था EPISIOTOMY के बारे में। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। Thank you.